अचानक से सब कुछ बदलता नजरा रहा है और बदलता नजरा रहा है कि किस तरह से रामविलास पासवान का परिवार और पार्टी दोनों भी खर गई थी और अचानक से एक ऐसा ओसर आया जिसमें कहीं न कहीं चिराग पासवान कामयाब हो गए परिवार और पार्टी को एक और उनकी बर्शी को ले करके चिराग पासवान ने एक बिहत कारेकरम बनाया था और इस कारेकरम में उन्होंने दोस्त और दुस्मन सभी को निमंतरन दिया, सभी को जुटाया और उनका सीधे तोर पे कहना था कि मेरे पिता, और मेरे गुरू राम्बिलास पासवान ने अपने राजनितिक जीवन के पांच दसक में ऐसा कोई भी नहीं था जिससे उनकी दुस्मनी हुई हो सभी के साथ उनका बहुत ही बहतर संबंद रहा था और उन्होंने राजनितिक जो मंच है उसको एक नया दीशा दिया था बिहार सहिद भारत और भारत से पुरी दुनिया में नाम अपना बनाने वाले और सम्मान दिलवाने वाले राम्बिलास पासवान जी की आज बरसी है वो हमारे बीच नहीं है और ऐसी स्थिति में वो सभी लोग जो राम्बिलास पासवान को चाहे जिस तरह से जानते हूं वो बरसी के लिए कई बार प्रयास किया चिराग पासवान ने कि उनकी मुलाकात बिहार के मुख्यमंत्र नितीशकुमार से हो और वो खुद मिल करके नितीशकुमार को निमंत्रन दे लेकिन ये संभों नहीं हो पाया। इतनी भी क्यानाराजगी और ब्यस्तता कि उनके पास निमंतरन पत्र के लिए मिलने तक का वक्त नहीं था हलाकि जदियू के और कई नेताओं से चिराग पासवान की मुलाकात हुई और घंटो बात चित हुई है इन सारी इस थितियों को देखते हुए लगभग हर दल के नेता और वरिश्ट लोग इस बरसी में आने का स्विक्रती दे चुके हैं लेकिन अभी तब तक नितीश कुमार के तरफ से कोई बात क्लेर नहीं की गई है खला कि उनकी पार्टी और अन्य लोगों के तरफ से कहा जा रहा है कि नितीश कुमार जी बरसी कारिकरम में पहुंचेंगे खला कि इस बात की संभावना चिराग पासवान भी ब्यक्त कर रहे थे लेकिन सबसे बड़ी बात जो हुई है वो यह है कि पार्टी को दो खंडों में विभक करने वाले चाचा पसुपती कुमार पारस ने अब राम बिलास पासवान और चिराग पासवान के सर पे कहा जाए तो पिता की तरह उनके चाचा ने हाथ रख दिया है चिराग पासवान के सर पे हाथ रख करके पसुपतिक मार्थ पारस ने कहा कि मेरा भतीजा है मेरा बेटा है और मैं हमेशा इसके साथ हूँ इतना ही नहीं इस अवसर पे पसुपतिक मार्थ पारस उपस्थित रहेंगे और उन्होंने मांग कर दिया है कि भारत सरकान राम बिलास पासवान को भारत रत्न से नवाजे इतना ही नहीं इस बात को ले करके अब पूरा परिवार एक जूठ होने वाला है आपको बता दें कि सभी ने परिवार के जितने भी लोग अलग हो गये थे वो सारे लोग इस कारेक्रम में जूठेंगे यहां तक कि बहन और जीजा सभी जूठेंगे और सभी को अपने बैक्तिकत रूप से जा करके चिराग पासवान ने आमंतित किया है इसका मतलब सिधा सा है कि नितिश कुमार ने जो परिवार और पाठी को कहा जैसा कि जा रहा था लगतार चर्चाएं चल रही थी कि जदियू के प्रयास से ही ये सब कुछ संभव हुआ था और चिराग पासवान और पसुपति कुमार पारस अलग हुए थे लेकिन अब रामबिलास पासवान की बरसी को ले करके एक जूट होदा परिवार इस बात की तरफ इशारा कर रहा है कि बहुत जल्दी सब एक साथ होंगे और एक साथ फिर से लोजबा नजर आएगी जुड़े रहे है भारत लाइब के साथ आज पूरे दिन हमारी नजर बनी हुई है क्या कुछ घटनाएं होती है कौन आता है हम आपको सिलसिलेवार धंग से सब बताते रहेंगे बहुत बहुत धन्यवाद तो जॉइन बटन दबा दी पेटियम नंबर नोटकली 9386816700 धन्यवाद